सुना अंकित, तेरी बीवी ने तुझे किडनी देने से मना कर दिया। इन्हीं कानों से सुना है मैंने, बाहर डॉक्टर को मना कर रही थी। पिछले 8 सालों से तुझे तो सिर्फ वही दिखती थी, वही तेरी जिंदगी थी, बाकी हम सब तो तेरे दुश्मन थे, दुश्मन। आज तो जिंदगी और मौत से लड़ रहा है, उसे भी पता है कि तुझे किडनी नहीं मिली तो तेरी जान चली जाएगी, पर छोड़ दिया तुझे मरने को उस महारानी ने। और वो तेरा साला सुबह से शाम हो गई पर देखने भी नहीं आया तुझे। आज जो भी है वो तेरी ही वजह से ही तो है, इन दोनों का कोई फर्ज नहीं है। घोर कलयुग है भगवान, मैं तो बूढ़ी हो गई वरना। माँ निकिता ने ऐसा कहा। नहीं, वो ऐसा नहीं कहेगी, आपने कुछ गलत समझा होगा। भैया मैंने भी सुना भाभी को यही बोलते हुए कि वो आपको किडनी नहीं दे सकती है, जबकि उनकी किडनी तो मैच भी हो गई थी। इतने में निकिता और डॉक्टर आ जाते हैं। निकिता, तुमने तो मेरे साथ जीने मरने के वादे किए थे और आज तुम मुझे एक किडनी भी नहीं दे सकती, जबकि तुम्हारी किडनी मुझसे मैच भी हो गई है। बोलो, क्या सच में तुम मुझे किडनी नहीं दोगी? हाँ या ना? हाँ, पर अब मुझे कुछ नहीं सुनना। किसी ने सच ही कहा है कि समय आने पर ही सब रिश्तों का मोल पता चलता है। मैंने तुम्हारे लिए सब कुछ ठुकराया, वो सारा प्यार सब धोखा था, और तुम्हें अपने बच्चों पर भी दया नहीं आई। अब जब तुम्हें इतनी बेवफा निकली तो तुम्हारे भाई की क्या बात करें, कम से कम मिलने तो आ जाता। वाह रे दुनिया। माफ़ कीजिए, ये आपका फैमिली मैटर है, डॉक्टर होने के नाते मुझे नहीं बोलना चाहिए, परंतु अंकित जी, आपकी पत्नी इसलिए किडनी नहीं दे रही क्योंकि यदि वे किडनी दे देंगी तो खुद जिंदा नहीं बचेंगी। यह सुन सब हैरान थे। मतलब? अंकित ने पूछा। मतलब मैं बताता हूँ जीजा जी, डॉक्टर साहब सही कह रहे हैं। सबसे पहले तो मैं माफ़ी चाहता हूँ, शहर से बाहर होने से सुबह से नहीं आ पाया। आज से 10 साल पहले पापा की किडनी खराब होने से दीदी ने अपनी एक किडनी पापा को दे दी थी। उस समय मैं छोटा था तो नहीं दे पाया था। यदि अब वो एक किडनी भी आप पर आप चिंता मत कीजिए, मेरी किडनी भी मैच हो गई है और मैं आपको एक किडनी दे रहा हूँ। 10 साल पहले जो मेरा फ़र्ज़ था वो दीदी ने पूरा किया था, इसलिए आज जो दीदी का फ़र्ज़ है वो मैं पूरा कर रहा हूँ। निकिता रोते हुए चली जाती है। कब तक अपने हर फ़र्ज़ को मुझे अग्नि परीक्षा देकर ही साबित करना होगा। सीता ने तो शायद एक बार अग्नि परीक्षा दी थी, लेकिन आज की नारी पल पल अग्नि परीक्षा देती है और फिर भी मुस्कुराते हुए अपना फ़र्ज़ पूरा करती रहती है।
वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर देना और कमेंट करके बताना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और हो सके तो इस वीडियो को शेयर कर देना ताकि और लोगों को भी इसका फ़ायदा हो। और अगर आपको इस तरह की वीडियो पसंद हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन पर जरूर दबाना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसकी जानकारी आपको सबसे पहले मिल सके। और ये बिल्कुल फ्री है। तो मिलता हूं आपको एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।